हेलो दोस्तों, इसका आज हम लोग FRP bypass करने वाले हैं दोस्तों। और इसका मॉडल मैं बता दूं दोस्तों आप लोग को, ये Realme 6 है दोस्तों, ठीक है, ये Realme 6 है और इसका FRP आज हम लोग बाईपास करने वाले हैं दोस्तों। और किस तरह से करते हैं चलिए मैं आप लोग को सारा प्रोसेस बताता हूं और स्टेप बाय स्टेप आप लोग ध्यान देके video को देखिएगा दोस्तों, video को स्किप ना करिएगा, स्किप करने से आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों। और हाल ही में मैंने जो Redmi 10 Pro का जो FRP bypass किया है दोस्तों, उसके माध्यम से इस सेट में FRP bypass नहीं होगा दोस्तों। यहाँ पे कुछ अलग करना होगा और मैं वो भी आप लोग को दिखा दूं किस तरह से मैंने उसका FRP bypass किया था, वो वाला ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को शो नहीं करेगा दोस्तों। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पे दोस्तों, ठीक है, नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे I have, यहाँ पे सिलेक्ट वाला ऑप्शन आता है दोस्तों, इसको आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को फिर से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे बोलेगा आपको दोस्तों यूज मोबाइल डाटा, ठीक है, यहाँ पे यूज मोबाइल डाटा, इसको अनटिक रहने देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट करना। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कनेक्ट टू वाईफाई का ऑप्शन आता है दोस्तों, और यहाँ पे मैंने अपना वाईफाई कनेक्ट करके रखा हुआ है दोस्तों। तो आप लोग भी अपना जो वाईफाई है उसको कनेक्ट करके रखिएगा सब। उसके बाद यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट पे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पे आने के बाद यहाँ पे दोस्तों चेकिंग और अपडेट का ऑप्शन आ जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कॉपी एप्स एंड डाटा दोस्तों, तो यहाँ पे हम लोग को करना है don't copy, ठीक है दोस्तों। Don't copy करने के बाद यहाँ पे देखिए शो होगा चेकिंग इन्फॉर्मेशन दोस्तों। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे क्या मांग रहा है, इंटर लॉक स्क्रीन पासवर्ड, जो हम लोग को मालूम नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से हम लोग बैक आ जाते हैं दोस्तों, ठीक है, यहाँ से हम लोग बैक आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे मैंने जैसे यहाँ पे मैनुअल पे जाके दोस्तों यहाँ पर जो ये वॉइस वाला ऑप्शन है दोस्तों, इसको 3 बार ऐसे टैप करने के बाद जो यहाँ पे अलाउ वाला ऑप्शन आता था उस पर टिक करके हम लोग क्या किए थे, Redmi 10 Pro का FRP bypass किए थे। तो उस तरह का यहाँ पे ट्रिक्स यूज नहीं होगा दोस्तों, और यहाँ पे उस ट्रिक से कुछ प्रॉफिट नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सा हम लोग को यहाँ से बैक आ जाना है दोस्तों। यहाँ से हम लोग सिंपल सा बैक आ जाते हैं, यहाँ से फिर बैक आ जाते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे हम लोग को कुछ करना नहीं है, सिर्फ यहाँ पे हम लोग को जो पावर बटन है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो पावर बटन है, ये जो पावर बटन है साइड वाला आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, इसको 3 बार टैप करना दोस्तों, ये देखिए। उसके बाद यहाँ पे इमरजेंसी नंबर वाला ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद हम लोग यहाँ पे करना क्या है, ये देखिए कनेक्ट टू, इसको ओके कर देना है। उसके यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे सोर्स का फ्लशिंग ऑप्शन आ रहा है, इसको आप लोग को 3 बार टैप करना है और don't allow पे क्लिक करना है दोस्तों। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है इसलिए शो नहीं हो रहा है, आप लोग इसको 3 बार टैप कीजिएगा, उसके बाद don't allow पे क्लिक करिएगा, एकदम नीचे वाला ऑप्शन दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए दोस्तों टर्न the camera permission. फिर से मैं आप लोग को समझा दूं दोस्तों, यहाँ पे कि यहाँ पे जो सोर्स वाला ये फ्लैश वाला ऑप्शन है दोस्तों, इसको 3 बार टैप करना है। उसके बाद don't allow, 3 बार जैसे टैप करिएगा 3 बार आपको don't allow करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन शो होगा दोस्तों। तो यहाँ पे आने के बाद दोस्तों ये देखिए मैंने एप्स इन्फो के अंदर अभी आ चुका हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, परमिशन पे चलना है। परमिशन पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ऊपर में कोना में यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन जैसे आता तो यहाँ पे हम लोग को करना है रीसेट। ठीक है दोस्तों, ये चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे हम लोग को रीसेट टाइप करना है और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये देखिए सेकंड वाला option reset system setting only, इस पे चल जाना है दोस्तों। इस पे आने के बाद दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिएगा यहाँ पे erasing all data, erasing all data पे आपको आना होगा। इरेजिंग ऑल डाटा पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना, इरेजिंग ऑल डाटा पे आपको इरेजिंग ऑल डाटा आपको यहाँ पे कर देना है दोस्तों। जैसे आप इरेजिंग ऑल डाटा करते हैं दोस्तों, आपका FRP यहाँ से बाईपास हो जाएगा दोस्तों। आप लोग बने रहिए, मैं आप लोग को प्रूफ के साथ दिखा दूं दोस्तों कि यहाँ पे हम लोग का FRP bypass हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे कोई अदर ट्रिक्स नहीं काम करने वाला है दोस्तों। जैसे मैंने Redmi 10 Pro का किया था उस तरह का ट्रिक यहाँ पे यूज नहीं होगा दोस्तों। अदरवाइज दूसरा जो भी ट्रिक्स है यहाँ पे यूज नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे सिंपल सा ट्रिक्स यूज हुआ दोस्तों। ना ही हमको कोई यहाँ पे एप्स को डिसेबल करना पड़ा और ना ही सिम का यूज करना पड़ा और ना ही अदर्स कोई सिस्टम PC वगैरह से कनेक्ट करना पड़ा। तो यहाँ पे हम लोग का वाइप डाटा फॉरगेट हो चुका है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे जैसे Realme का लोगो आ गया यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे Realme reboot हो रहा है दोस्तों। आप लोग देखिए वीडियो में बने रहिए दोस्तों, क्योंकि मैं वीडियो को स्पीड नहीं करूंगा दोस्तों, क्योंकि आप लोग को लाइव प्रूफ के साथ मैं दिखाने वाला हूं दोस्तों। यहां पे कोई फ्रॉड नहीं हो रहा दोस्तों, जो वर्किंग होगा यहां पे 100% आप लोग का यूज के लिए होगा दोस्तों। और मैं कभी गलत वीडियो नहीं बनाऊंगा आप लोग को, जिससे कि आप लोग परेशानी हो देख के, आप लोग का यूज होगा दोस्तों, आप लोग का प्रॉफिट होगा। तो प्लीज इस चैनल को भी लाइक करिए, सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूले दोस्तों, क्योंकि मैं वीडियो बहुत ही मेहनत से बनाता हूँ दोस्तों, और आप लोग की सपोर्ट के वजह से ही हम लोग आगे बढ़ सकते हैं दोस्तों। तो प्लीज सपोर्ट करें हम दोस्तों। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे Realme का लोगो अभी चमचमा रहा है दोस्तों इस सेट पे। अब लोगों के बाद दोस्तों यहाँ पे जो स्टेप बाय स्टेप करने का ऑप्शन आएगा, उसके बाद मैं आप लोग को सब कुछ दिखाऊंगा दोस्तों। वीडियो मैंने यहाँ पे कहीं भी काटा नहीं है और कहीं भी स्किप नहीं किया है दोस्तों, तो आप लोग भी स्किप ना करें और यहाँ पे ध्यान से देखिए। आप लोग का भी Realme 6 का जो FRP वाला प्रॉब्लम है दोस्तों वो क्लियर हो जाएगा। स्क्रीन लॉक पासवर्ड वाला जो प्रॉब्लम है वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगा दोस्तों। अगर आप लोग का प्रॉब्लम यहाँ पे सॉर्ट आउट हो जाता है दोस्तों तो प्लीज़ मेरा भी मदद जरूर करें दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि और लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा ले सके और अपना Realme 6 का जो पासवर्ड है दोस्तों उसको फॉरवर्ड कर सके वो लोग, और Google FRP bypass भी कर सके दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों, इसके लिए आप लोग इसके लिए आप लोग नर्वस मत होइएगा दोस्तों। यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा पेशेंस रखिए। यहाँ पे Realme का लोगो अभी यहाँ पे रिबूटिंग पे है दोस्तों, आप लोग ध्यान दीजिएगा। मैंने पहले ही बोला था मैं वीडियो को स्किप नहीं करूँगा दोस्तों और वीडियो को फॉरवर्ड भी नहीं करूँगा। मैं जो दिखाऊंगा आप लोग को लाइव के साथ दिखाऊंगा ताकि आप लोग को बिलीव हो जाए इस वीडियो पे जो भी किया जा रहा है दोस्तों वो सब 100% वर्किंग है दोस्तों। और ये वीडियो देखने के लिए मैं आप लोग का सदा दिल से आभारी हूं दोस्तों, और thank you भी बोलना चाहता हूं कि आप लोग ने मुझे इतना प्यार सपोर्ट दिया कि जो भी वीडियो व्यू आ रहा है इस वीडियो पे वो मेरे लिए बहुत ही यूज़फुल है दोस्तों और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एक एक व्यू मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि मैं अभी न्यू यूट्यूबर हूं और आप लोग का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, Realme का लोगो यहाँ पे अभी चमचमा रहा है Realme 6 के स्क्रीन पे दोस्तों। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है यहाँ पे दोस्तों। थोड़ा रिबूटिंग का टाइम लेता है दोस्तों, पेशेंस हल्का सा रखिए आप लोग। मैंने पहले ही बोला वीडियो को मैं स्पीड नहीं करूँगा दोस्तों और फॉरवर्ड भी नहीं करूँगा, जो हो करूँगा मैं आप लोग के। यहाँ पे वीडियो कहीं एडिट वगैरह नहीं है, एक ज़रा सा भी एडिट नहीं है। और घर में यहाँ पे बहुत घर में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं, सीढ़ी पे एक हाथ में स्टैंड पकड़ा हुआ हूँ और सीढ़ी पे ये मैंने थोड़ा लुंगी बिछाया हुआ है, उसके ऊपर मोबाइल है और मैं शूट कर रहा हूँ अभी यहाँ पे। तो नोज वगैरह बहुत आते हैं यहाँ पे, क्या करूँ यार, पर्सनल रूम तो है नहीं कि आराम से बैठ के वहाँ से कर सकें। तो थोड़ा पेशेंस रखिए, लोगों पे है अभी, ठीक है। ये रिबूटिंग हो रहा है, उसके बाद हम लोग का मोबाइल का FRP bypass हुआ कि नहीं हुआ मैं आप लोग को सब दिखा दूंगा दोस्तों। और आप लोग भी यहाँ पे देख लीजिएगा दोस्तों, वीडियो कहीं भी कटिंग नहीं है दोस्तों। वीडियो को मैंने स्किप भी नहीं किया है और फॉरवर्ड भी नहीं किया है, जो कर रहा हूँ आप लोग के सामने में दोस्तों, क्योंकि आप लोग को बिलीव हो जाए कि हाँ ये ट्रिक्स वर्किंग है दोस्तों। और आप अपना Realme 6 का जो पासवर्ड है गूगल FRP वो आप लोग बाईपास कर सकें, फॉरगेट कर सकें दोस्तों। ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको दूसरा वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि मैंने बहुत सर्च करने के बाद ये टॉपिक पे ये वीडियो बनाया है दोस्तों। और ये देखिए थोड़ा टाइम लॉन्ग हो जाएगा दोस्तों, हल्का सा पेशेंस रखिए, क्योंकि आप लोग को भी मालूम है दोस्तों कि Realme या फिर कोई भी सेट हो दोस्तों, रिबूट होता तो थोड़ा सा टाइम लेता है दोस्तों, और उस टाइम का आप लोग को पेशेंस रखना होगा। ये देखिए मेरा स्क्रीन ओपन हो चुका है यहाँ पे दोस्तों, फाइनली ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करना है, यहाँ से नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ देखिए Realme smartphone users, यहाँ पे अलावा का ऑप्शन आ गया, देखो एग्रीमेंट, ये भी यहाँ पे टिक करना दोस्तों। उसके बाद फिर यहाँ से नेक्स्ट करते हैं, फिर यहाँ से नेक्स्ट करते हैं दोस्तों, फिर यहाँ से नेक्स्ट करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हम लोग को कोई वाईफाई कनेक्ट नहीं करना है, क्योंकि हम लोग का FRP bypass हो चुका है। यहाँ से हम लोग स्किप करते हैं।
ये देखिए गूगल सर्विस दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये FRP हम लोग का बाईपास हो चुका है, स्क्रीन लॉक भी बाईपास हो चुका है। यहाँ पे लेटर पे करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखो हाई टॉप का अकाउंट, ये इसको भी हम लोग लेटर पे करते हैं, बाद में आराम से किया जाएगा। फिर यहाँ से नेक्स्ट करते हैं दोस्तों। फिर यहाँ पे इंपॉर्टेंट डाटा, यहाँ पे भी नेक्स्ट करते हैं दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा ऐप्स का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस सब को इंस्टॉल करने का कोई जरूरत नहीं दोस्तों, आप लोग को बाद में चूज करके जिसको भी इंस्टॉल करना है उसको आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे कॉर्नर में स्किप का ऑप्शन है, स्किप का ऑप्शन में क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए रियलमी welcome का ऑप्शन आ गया UI। इसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे हम लोग चलते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हम लोग का Realme 6 finally bypass FRP हो चुका है दोस्तों, स्क्रीन लॉक बाईपास हो चुका है, आप लोग देख पा रहे होंगे। और मैं आप लोग को यहाँ पे मॉडल भी दिखा दूं दोस्तों, कौन सा मॉडल है और कौन सा इसका एंड्रॉइड वर्जन है, वो भी आप लोग यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों कॉर्नर में Realme 6 है दोस्तों, और उसके बाद यहाँ पे android 11 है दोस्तों। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा android 11 है, इसलिए जो मैंने Realme 10 Pro का FRP bypass किया था वो यहाँ पे वर्क नहीं किया दोस्तों। अदरवाइज यहाँ पे 12 रहता तो 100% वर्क करता दोस्तों। ये देखिए Realme 6 है दोस्तों, और यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं आप लोग को दिखा दूं, यहाँ पे android 11 है दोस्तों। यहाँ पे देखिए दोस्तों android 11 है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों ये android 11 है। तो मैं आप लोग से यही आशा करता हूं दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोग का यूजफुल में आए दोस्तों तो प्लीज़ दोस्तों इस न्यू क्रिएटर्स को भी आप लोग सपोर्ट करें और वीडियो देखें। अगर हम लोग का वीडियो में कोई भी गलती हो दोस्तों तो आप लोग कमेंट करें, आशा करता हूं कि मैं उस वीडियो को सुधारने का कोशिश जरूर करूंगा दोस्तों। और आप लोग के लिए जितनी भी सारे मोबाइल का है सबका FRP screen lock bypass किस तरह से करते हैं सबके बारे में मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों। हार्ड रीसेट के बारे में भी मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों जय हिंद दोस्तों, और जाने से पहले प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, ताकि इसके शेयर करने से आप लोग का दूसरे को भी मदद मिले और वो इस वीडियो को देख के अपना मोबाइल Realme 6 का FRP bypass कर सके दोस्तों। तो जय हिंद दोस्तों।